हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Purushottam Agarwal, CA inter और ca final में costing का फैकल्टी। यूट्यूब पर एक सीरीज़ चालू है जहां पर हम सारे इंपॉर्टेंट मॉडल्स, सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिनके बेस पर एग्जाम में केस स्टडी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, उन सबको डिटेल में कवर कर रहे हैं। दो चैप्टर हम ऑलरेडी कर चुके हैं, चैप्टर वन एंड चैप्टर टू। आज करेंगे शुरुआत चैप्टर नंबर तीन की। तो स्टडी मैट चैप्टर नंबर तीन निकाल लीजिए और इसका नाम है lean system and innovation. Lean system and innovation बहुत ही आराम से, अच्छे से, डिटेल में समझते हुए इसको हम पढ़ाते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट पॉजिटिव काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट कर रहे हैं, काफ़ी पसंद आ रहा है स्टूडेंट को ये। इसके अंदर हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से लिंक करते हैं कॉन्सेप्ट को और साथ में ये भी देखते हैं कि किस प्रकार से जो कॉन्सेप्ट है उसको आप अपनी स्टडी में या अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर आपने पहले दो चैप्टर के लेक्चर्स जो यूट्यूब पर डले हैं अभी नहीं देखे हैं, आप पहली बार इस video को देख रहे हैं तो आप पहले वो पांच लेक्चर देख लीजिए, उसके बाद इस लेक्चर को देखने का अलग ही मजा होगा। लेकिन अगर आप चाहें तो यहाँ से भी कंटिन्यू कर सकते हैं, यहाँ से भी आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। चैप्टर नंबर तीन, लीन सिस्टम एंड इनोवेशन। देखिए यहां पर दो शब्द हैं मेन, एक है लीन सिस्टम और एक है इनोवेशन। ये पूरे का पूरा चैप्टर इन दो शब्दों पर ही आधारित है। लीन माने क्या होता है? लीन माने होता है पतला, दुबला, कमजोर, है ना। लेकिन लीन सिस्टम का यहाँ मतलब है एक ऐसा सिस्टम जो पतला दुबला हो, यानी हाईली एफिशिएंट हो। अक्सर आप देखोगे जो लोग थोड़े से मोटे होते हैं, थोड़े से हेल्दी होते हैं, वेट ज़्यादा जिन्होंने पुट ऑन किया होता है, अगर उनका बोलो कि कोई भी काम फास्ट तरीके से करो, तेजी से करो, तो वो नहीं कर पाते। प्रॉब्लम क्या है? उनका हैवी वेट। तो लीन सिस्टम टेक्निक क्या बोलती है कि जो फालतू वेट है उसे हटाओ, जो फालतू वेट है उसे हटाओ, ताकि आप बनो पतले, लीन, और फिर आपके काम में एफिशिएंसी प्लस स्पीड दोनों आ जाएगी। लीन सिस्टम को जब मैं बिजनेस से लिंक करता हूं तो लीन सिस्टम का मतलब यहां पर यह है कि जो वेस्टेज कंपनी में होता है, यानी कंपनी के अंदर जो अननेसेसरी का एक वेट पुट ऑन कर लिया है, अननेसेसरी की चर्बी एक पुट ऑन कर लिया है, उसको खत्म करो, यानी वेस्टेज को खत्म करो। और अगर खत्म कर पाना पॉसिबल नहीं है तो मिनिमाइज तो कर ही लो, यानी कि वेस्ट को मिनिमाइज करो but without sacrificing productivity within manufacturing system, without sacrificing productivity within manufacturing system.
यानी सिस्टम को हमें लीन करना है, बट इस बात का ध्यान भी रखना है कि ऐसा ना हो ज्यादा पतले हो गए तब भी काम तेजी से नहीं कर पा रहे, ज्यादा कमजोर होने पर भी लोग काम तेजी से नहीं कर पाते। उन्हें बोलो एक किलोमीटर दौड़ के दिखाओ, नहीं दौड़ पाएंगे, इतने पतले हैं, उनमें एनर्जी है ही नहीं। तो हमें सिस्टम को लीन करना है, बट इतना लीन नहीं कर देना कि प्रोडक्टिविटी खराब हो जाए, आउटपुट अच्छा ना आए, इतना लीन नहीं करना। यानी कि हमें लीन करना है उस लेवल तक जिस लेवल तक अननेसेसरी वेस्टेज को हम मिनिमाइज कर दें, बट ये इंश्योर करना है कि प्रोडक्टिविटी कहीं पर भी हैम्पर ना हो। तो यह है आपका लीन सिस्टम का मतलब। अब इसको डिटेल में आगे और पढ़ेंगे। यहां पर मैंने दिया आपको चैप्टर का इंट्रोडक्शन। फिर अगला शब्द है आपका इनोवेशन। इनोवेशन का मतलब होता है समथिंग न्यू, कुछ नया। अब समथिंग न्यू दो तरीके से होता है, या तो बिल्कुल ही नया, यानी कोई ऐसा काम करो जो बिल्कुल ही नया हो, कोई ऐसा प्रोसेस कंपनी में डाल दो जो बिल्कुल ही नया हो, कोई ऐसा तरीका काम करने का कंपनी में डाल दो जो बिल्कुल ही नया हो। जैसे आजकल कुछ PSUs company work from home करवा रही है, तो ये क्या है, एक नया तरीका है बिल्कुल ही, इनोवेशन। इनोवेशन का दूसरा मतलब है अमेंड एग्जिस्टिंग प्रोसेस, यानी कि पहले कभी-कभी हफ्ते में एक बार वर्क फ्रॉम होम दिया करती थी प्राइवेट कंपनीज, बट इस टाइम पर हफ्ते में पांच दिन का वर्क फ्रॉम होम है, छह दिन का वर्क फ्रॉम होम है, और किसी किसी कंपनी के अंदर तो सातों दिन का वर्क फ्रॉम होम है, यानी कोई छुट्टी नहीं। कोरोना की इस महामारी के अंदर पूरी इकोनॉमी की हालत खराब है, हर कंपनी की हालत खराब है। कंपनी को सर्वाइव करना, कंपनी को सर्वाइव रखना जिम्मेदारी है एम्प्लॉयज की भी, ओनर्स के साथ साथ, क्योंकि एम्प्लॉयज कहीं ना कहीं कंपनी पर डिपेंडेंट है, वो आत्मनिर्भर नहीं है, वो कहीं ना कहीं कंपनी पर डिपेंडेंट है। तो समझ में आ गई आपको बात। लीन सिस्टम मतलब वेस्टेज को कम करो बट विदाउट सेक्रीफाइसिंग प्रोडक्टिविटी। और इनोवेशन का मतलब है आइदर न्यू प्रोसेस और अमेंड एनी एग्जिस्टिंग प्रोसेस, यानी कि आइदर इंप्लीमेंट न्यू प्रोसेस और, और अमेंड एनी एग्जिस्टिंग प्रोसेस। तो ये था इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन। बहुत सारी टेक्निक इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं। वो टेक्निक्स किसी ना किसी व्यक्ति ने बहुत डिटेल्ड ऑब्जर्वेशन के बाद कंसाइज में लिखी है। उसको पढ़कर हम समझेंगे कि आखिर इसका एडवांटेज इतना ज्यादा कैसे हो गया कि ca final के स्टडी मैट में जगह मिल गई इसको। ये कॉन्सेप्ट इतना इंपॉर्टेंट कैसे हो गया कि ca final के स्टडी मैट में इसको जगह मिल गई, इतना रिलेवेंट। यस, तो CA final strategic cost management and performance evaluation एक प्रैक्टिकल ओरिएंटेड सब्जेक्ट है। यहां पर हम रियल बिजनेस में आने वाली प्रॉब्लम्स की बात करते हैं, उसके बाद सॉल्यूशन की बात करते हैं।
यानी प्रॉब्लम आई उसको सॉल्व कैसे करना है, प्रॉब्लम आई उसको सॉल्व कैसे करना है। तो उनको सॉल्व करने के लिए बहुत सारे मॉडल्स जो अलग-अलग विद्वानों ने, गुणी व्यक्तियों ने लिखे हैं, उनको हम इस्तेमाल में करते हैं, उनका हम इस्तेमाल करते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं chapter lean system and innovation. सबसे पहले बात करते हैं लीन सिस्टम आखिर होता क्या है। तो लीन सिस्टम क्या होता है? लीन सिस्टम के अंदर बोलते हैं कि वेस्ट को मिनिमाइज करो without sacrificing productivity within a manufacturing system. अगर बुक किस लैंग्वेज के ऊपर ध्यान दूं तो इसने बोला कि लीन सिस्टम वाला काम मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में ही करना चाहिए। इसने क्या बोला? वेस्ट को मिनिमाइज करो, बट ध्यान दो प्रोडक्टिविटी कम ना हो जाए, और within and within a manufacturing system. But इस कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल आप अपनी स्टडी में भी कर सकते हैं, सर्विस सेक्टर वाले लोग भी इसको अप्लाई कर सकते हैं और उसका बेनिफिट ले सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर वेस्ट से क्या मतलब है। इसके अंदर जो ये शब्द है वेस्ट, वेस्ट मीन्स क्या? तो लिखिए waste means non value adding activity. कोई ऐसा काम जो कंपनी में हो तो रहा है बट कस्टमर को मिलने वाली फीलिंग्स में, कस्टमर को मिलने वाली आउटपुट में, कस्टमर को मिलने वाली प्रोडक्ट की क्वालिटी में कोई इंप्रूवमेंट नहीं होता, उस काम को हम बोलते हैं नॉन वैल्यू एडिंग एक्टिविटी। तो वेस्ट को कम करना यानी कि नॉन वैल्यू एडिंग एक्टिविटी को कम करना है लीन सिस्टम का मतलब। बट इस बात का ध्यान रखना है कि प्रोडक्टिविटी को सेक्रीफाइस नहीं करना है with in a manufacturing system. तो आपको बता दूं अगले पेज पर कि लीन सिस्टम के हिसाब से उसने सात प्रकार की चीजों को वेस्ट बोला है। सात प्रकार की चीजों को वेस्ट बोला है लीन सिस्टम के कॉन्सेप्ट ने। तो पढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट है ओवर प्रोडक्शन। इसने क्या बोला? ओवर प्रोडक्शन इज वेस्ट। यानी कि कोई कंपनी अगर रिक्वायर्ड क्वांटिटी से ज्यादा बना रही है तो ये वेस्टेज है, इसको अवॉइड करो। कंपनी के लिए बात अच्छी नहीं है। उदाहरण के लिए घर पर अगर छह लोग रहते हैं और खाना आठ लोगों के लिए बनता है, नौ लोगों के हिसाब से बनता है, तो बाकी तीन लोगों वाला खाना क्या है? वेस्टेज है। तो लीन सिस्टम क्या बोलता है? इसे अवॉइड करो, कोशिश करो कि जितना खाना बने वो खाना छह के छह लोग जो फैमिली मेंबर्स हैं उसे कंज्यूम कर ले। कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ही प्रोडक्शन करो जितना कस्टमर कंज्यूम कर ले, यानी जितना कस्टमर डिमांड कर रहा है उतना ही प्रोडक्शन करो। Over production is a waste.
दूसरा पॉइंट बोला over processing is a waste. कोई भी काम अगर सिर्फ एक प्रोसेस को अप्लाई करके हो सकता है, कोई भी फिनिश गुड्स अगर एक प्रोसेस को अप्लाई करके बन सकता है तो जबरदस्ती उसके ऊपर दो प्रोसेस मत लगाओ, अनलेस अनटिल उसकी प्रोडक्टिविटी में, उसकी क्वालिटी में कुछ इंप्रूवमेंट आ जाता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि मदर डेयरी की जो कंपनी है, यहां पर, यहां ये कंपनी दही बेचती है, आपने कभी ना कभी खाया होगा। तो दही बनाने के लिए ये कंपनी कच्चे दूध के अंदर ही जावन डाल देती है। समझते हैं जावन? कच्चे दूध में ही डाल देती है जावन और उससे बन जाता है आपका दही। अच्छा, सिर्फ एक प्रोसेस, कच्चा दूध लिया, उसमें जावन डाल दिया, दही बन गया। जावन मतलब एक दही की चमचा, एक दही का चम्मच दही डाल दो बस कच्चे दूध में, बन गया दही। ये प्रोसेस अप्लाई करती है मदर डेयरी कंपनी। लेकिन जब घर के अंदर दही बनता है तो आपने नोट किया होगा कि ये काम कच्चे दूध पर नहीं किया जाता, दूध को पहले पकाया जाता है, उबाला जाता है, उसके बाद इस काम को किया जाता है। तो फिर कंपनी ऐसा क्यों नहीं करती? कंपनी जान गई है over processing is a waste, यानी कि जो दही उनका अब बिकता है, जो क्वालिटी अपने कस्टमर को वो अभी दे पाते हैं, क्वालिटी में कुछ खास चेंज नहीं आने वाला, इसीलिए उस कंपनी ने ओवर प्रोसेसिंग को रोक दिया। दूध को दही में कन्वर्ट करने के लिए दूध को वो गर्म नहीं करते, वो कच्चे दूध में ही जावन डाल देते हैं और दही बन जाता है। अच्छा, घर पे क्यों करते हैं सर फिर? भाई अपना अपना टेस्ट है। घर पे इसलिए करते हैं, घर में पांच लोग हैं, छह लोग हैं, आठ लोग हैं, दस लोग हैं, तो घर के दस लोग हैं तो ठीक है यार, घर वालों के लिए बना रहे हो तो दूध को गर्म कर लो, अपने आप गर्म हो जाएगा, गैस पे जला दो, गैस पे रख दो उसको, गर्म हो गया दूध, उसमें दही डाल दो, बन गया दही, है ना, एक चम्मच जावन डाल दो, बन गया। तो घर के अंदर जो पर्पस है वो अलग है। घर के अंदर पर्पस है घर का दही सबको खिलाना, और मदर डेयरी का पर्पस क्या है? पूरे इंडिया को सप्लाई करना। तो ऐसे में अगर वो इस प्रोसेस को ऐड करती है, मदर डेयरी कंपनी ने इसके बारे में सोचा जरूर होगा कि अगर वो इस प्रोसेस को ऐड करती है तो टाइम टेकिंग प्रोसेस है। भाई अगर आधी किलो दूध का भी दही जमाना हो तो कम से कम पंद्रह मिनट तो उबालना ही पड़ेगा। अब सोचो इतनी बड़ी कंपनी इतने बड़े लेवल पर, इतने बड़े स्केल पर अपना फिनिश गुड्स बेच रही है, तो उसकी प्रोसेसिंग कॉस्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। हो सकता है मैन पावर बढ़ाने पड़े, पॉसिबिलिटी है। तो कंपनी ने सोचा होगा कि जितनी कॉस्ट इस एक्टिविटी को करने से बढ़ती है, क्या इस एक्टिविटी को करने से मिलने वाले बेनिफिट्स इससे ज्यादा हैं? यानी कॉस्ट ऑफ एन एक्टिविटी को उसने कंपेयर किया विद बेनिफिट्स फ्रॉम एक्टिविटी, यानी कि कॉस्ट ऑफ एक्टिविटी को कंपेयर किया विद बेनिफिट्स फ्रॉम एक्टिविटी। और इस कंपनी को शायद ऐसा लगा होगा कि बेनिफिट्स कम है, कॉस्ट ज्यादा है, तो कंपनी ने क्या डिसीजन लिया कि नहीं भाई दो प्रोसेस अप्लाई नहीं करेंगे, सिंगल प्रोसेस के अंदर ही फिनिश गुड्स को रेडी कर लेंगे। तो over processing is waste according to lean system. Third point है आपका मोशन। बेसिकली यहां पर मतलब है मूविंग टाइम। मूविंग टाइम, एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है, बहुत ही बड़ी फैक्ट्री है, मटेरियल रखा है मान लो फैक्ट्री के लेफ्ट साइड वाले कॉर्नर के अंदर और मशीन है राइट हैंड साइड वाले कॉर्नर के अंदर, और दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है मान लो आधा किलोमीटर है। कितना? आधा किलोमीटर। बड़ी कंपनी है भाई, आधा किलोमीटर है। तो जब लेबर को काम करना होगा, फिनिश गुड्स को बनाना होगा, तो क्या करना पड़ेगा? पहले मटेरियल यहां से लेंगे, ट्रॉली में रखेंगे और वो धीरे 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 कहां पहुंचेगा? मशीन के पास, फिर काम चालू होगा। तो ये जो टाइम लगा, ये जो ट्रॉली में माल को रखा गया, ट्रॉली में लेकर वहां पहुंचाया गया, ये सब जो टाइम है ये क्या है? Moving time. और इस टाइम को, इस टाइम से क्या कस्टमर को मिलने वाली आउटपुट में कुछ एनहेंसमेंट हो रहा है, कुछ इंक्रीज हो रहा है? Answer is no. क्यों ना इस रॉ मटेरियल के स्टोर को मशीन डिपार्टमेंट के बगल में ला दिया जाए। कैसा एग्जांपल है? मूविंग टाइम कम हो जाएगा। तो अगर एक्स्ट्रा मूविंग टाइम है, ज्यादा मूविंग टाइम है, तो it is also a waste. जैसे आपके स्टडी रूम के अंदर costing की बुक रखी है एक कोने में, pen, pencil, calculator, notebook, rough book रखी है एक कोने में, तो ये क्या है? अननेसेसरी मूविंग टाइम, आपके लिए वेस्टेज ऑफ टाइम है। ज्यादा भी नहीं, आपका एक मिनट तो वेस्ट होगा, और being a CA final student आपका एक एक मिनट कीमती है। आप जो ये video देख रहे हो ना, इसमें भी आपका टाइम लग रहा है और time is cost for you. तो आपको भी कंपेयर करना है कि इस video से मिलने वाला बेनिफिट, इस video से मिलने वाला बेनिफिट आपके द्वारा लगाई जाने वाली कॉस्ट से ज्यादा है, और अगर ज्यादा है तो फिर इसका मतलब मजा आ रहा है आपको, आपको बात समझ में आ रही है, आप प्रैक्टिकली लिंक कर पा रहे हैं कि आखिर कॉन्सेप्ट कहना क्या चाहता है, उसको इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं, फील कर पा रहे हैं। और अगर आपको video में मजा आ रहा है तो video को एक सेकंड के लिए आप पॉज करो और नीचे पहले कमेंट कर दो, जिससे मुझे, मेरी टीम को मालूम पड़ जाएगा कि आपको मजा आ रहा है। आपको मजा आएगा, आप नीचे कमेंट करोगे, आपके कमेंट देख के मुझे मजा आएगा, आपके लाइक्स देख के मुझे मजा आएगा कि यार मैं एफर्ट दे रहा हूं, मैं टाइम लगा रहा हूं, स्टूडेंट को मजा आ रहा है भाई। तो होता ही है, तो गिव एंड टेक। तो ये था पॉइंट नंबर तीन। पॉइंट नंबर चार है आपका वेटिंग टाइम। तो waiting time is waste, waiting time is waste. Suppose करो प्रोडक्ट ए को बनाने में दो प्रोसेस लगाने पड़ते हैं, प्रोडक्ट ए को बनाने में दो प्रोसेस लगाने पड़ते हैं। प्रोडक्ट ए प्रोसेस ए से बन जाने के बाद प्रोडक्ट ए प्रोसेस ए से बन जाने के बाद प्रोसेस बी में जाने से पहले कुछ समय वेट करता है कि मेरी बारी आएगी, कुछ समय वेट करता है। तो वो वेटिंग टाइम क्या है? It is a waste. इस वेस्ट को रिमूव करना है अकॉर्डिंग टू लीन सिस्टम। देखो बताता हूं आपको, जो मैंने बड़ा ही बेसिक से एग्जांपल लिया था, दही, दूध को गर्म करने के बाद दही बनाने से पहले घर में पहले वेट करना पड़ेगा आपको उसके थोड़ा ठंडा होने का। ये क्या है? वेटिंग टाइम। अब ये वेटिंग टाइम अगर मदर डेयरी कंपनी भी लगा देता तो कंपनी क्या बोलेगी, देखो फिनिश गुड्स की क्वालिटी में कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा, कॉस्ट ऑफ एक्टिविटी ज्यादा है, बेनिफिट्स फ्रॉम एक्टिविटी कम है। तो यहां पर क्या है, ओवर प्रोसेसिंग भी करनी पड़ेगी मदर डेयरी कंपनी को, और साथ में वेटिंग टाइम भी फालतू फंड का रहेगा। तो वेटिंग टाइम is a waste. फिर उसके बाद पांचवा पॉइंट है आपका inventory. Over inventory is a wastage. ये क्या है basically? Over inventory. Over inventory बोले तो raw material, W I P, finish goods. अगर ज्यादा क्वांटिटी के अंदर स्टोर रूम में और फैक्ट्री में रखा है तो वेस्टेज है, wastage of money, wastage of efforts. इसके अंदर आपका पैसा भी ब्लॉक पड़ा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, साथ ही में चोरी होने का, खराब होने का डर भी है, कैरिंग कॉस्ट लगेगी, इंश्योरेंस लो, सो टेंशन बाजी लो, बार बार सामान को साफ करो, ऊपर नीचे रखो, तो ओवर इन्वेंट्री इज वेस्ट। इसके बाद है ट्रांसपोर्टेशन, सिक्स्थ पॉइंट। ट्रांसपोर्टेशन भी इंडिकेट करता है अननेसेसरी मूविंग टाइम को। अननेसेसरी, अगर अननेसेसरी मूविंग टाइम बना रखा है तो इट इज अ वेस्ट, इसे रिमूव करो। और उसके बाद सातवां पॉइंट है डिफेक्टिव प्रोडक्ट के ऊपर रीवर्क करना। Rework on defect is a waste. यानी कि ये सातों के सातों पॉइंट सात बातें बोलते हैं, कहते हैं इन सात कामों को, इन सात पॉइंटों पर फोकस कर लो और समझ जाओ कि आपने सारे वेस्ट को रिमूव कर दिया है और लीन सिस्टम को आपने इंप्लीमेंट कर लिया है। तो ये है आपके सात प्रकार के वेस्ट। तो जब भी वेस्ट की बात करेंगे पूरे स्टडी मेट के अंदर वेस्ट मतलब है नॉन वैल्यू एडिंग एक्टिविटी और वेस्ट मतलब सात प्रकार के वेस्ट। इस कॉन्सेप्ट के हिसाब से अगर इन सात वेस्ट को कंपनी एलिमिनेट कर दे तब तो मजा ही आ गया, और अगर एलिमिनेट नहीं कर सकती मिनिमाइज तो करो, जितना मिनिमाइज करोगे उतना फायदा होगा। इन सातों पॉइंट को आप अपनी स्टडी में भी लगा सकते हो। आपका वेटिंग टाइम कम होना चाहिए। ओवर इन्वेंट्री मतलब आप जितने क्वेश्चन करने हैं, जो बुक, जैसे मैं अपनी बात करता हूं, जो बुक मैंने आपको दी है costing के अंदर, वो क्वेश्चन मोर देन सफिशिएंट है, उन्हीं को बार बार रिवाइज करो, दो बार, तीन बार, चार बार, बट ओवर इन्वेंट्री मत कर दो। ओवर इन्वेंट्री मतलब मार्केट से नई बुक लेकर आ गए, एक और बुक लेकर आ गए, एक और बुक लेकर आ गए। आप अपने पर्पस को रखो क्लियर। अभी आपका पर्पस क्या है? नॉलेज लेकर एग्जाम क्वालिफाई करना। कल को क्वालिफाई हो जाने के बाद फिर आपकी मर्जी है। अगर आप costing की फील्ड में चले गए, कॉस्ट मैनेजमेंट अकाउंटेंट बन गए, तो फिर बहुत सारे मॉडल्स हैं। गूगल पे सर्च मारो, अच्छी अच्छी किताबें आती हैं। कुछ किताबें मैं भी आपको बता दूंगा जो मैंने पढ़ी हैं, उन सबको डिटेल में पढ़ो, आपकी नॉलेज बढ़ेगी। तो over inventory is a waste. फालतू फंड के नोट्स, फालतू फंड की किताबें मत इकट्ठा करो, सिर्फ वही जो काम का है। ज्यादा बर्डन बेकार कर देगा काम, आपको डिस्टर्ब कर देगा, फालतू फंड में आपका टाइम वेस्ट कर देगा, तो इन सबसे बचो। और देखो, मेहनत तो करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ मिलता नहीं, और मेहनत करके मिले तो उसका मजा अलग होता है। तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। आजकल मैंने क्या बात नोटिस करी है कि देखो, दो कोर्सेज है मेरे भी फाइनल में, एक है रेगुलर कोर्स और एक है फास्ट ट्रैक कोर्स। अब स्टूडेंट कुछ, कुछ स्टूडेंट ऐसे चाहते हैं कि फास्ट ट्रैक कोर्स के अंदर लेक्चर बहुत ही कम हो, पंद्रह बीस लेक्चर में सर खत्म कर दो पूरा costing, इम्पॉसिबल। तीस पैंतीस लेक्चर में खत्म करना इम्पॉसिबल, और कर रहा हूं तो गलत मिसगाइड कर रहा हूं आपको। हमारा फास्ट ट्रैक लेक्चर भी सिक्सटी प्लस लेक्चर्स का है, और स्टूडेंट बोलता है सर फास्ट ट्रैक में बहुत लेक्चर है सर, रेगुलर में तो और ज़्यादा है। तो भाई मेहनत तो करनी पड़ेगी। देखो फास्ट ट्रैक इसका मतलब है कहीं ना कहीं उसके अंदर पूरा क्वालिटी कंटेंट नहीं है, उसके अंदर पूरा कंटेंट नहीं है। तो इस बात को समझो कि मेहनत तो करनी पड़ेगी, तो मेहनत का कोई सेकंड ऑल्टरनेटिव नहीं है। You have to do very hard work. तो लीन सिस्टम ये है। अब देखिए कुछ टेक्निक्स हैं जिसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे, इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। कुछ टेक्निक बताई, पहले क्या बताया, वेस्ट को रिमूव करना है। अच्छा वेस्ट को रिमूव कैसे करना है ये कौन बताएगा? तो बुक ने बोला हाँ हम बताएंगे। बहुत सारी टेक्निक है जिनमें से कुछ टेक्निक आपके स्टडी मैट के अंदर है। पहला है just in time, kaizen costing, five S, TPM, one piece flow production system, six sigma. ये छह टेक्निक आपके स्टडी मैट के अंदर बताई गई है। हर टेक्निक के ऊपर अच्छे से डिटेल में समझेंगे। तो देखो लीन सिस्टम का मेन पर्पस क्या है, सारे वेस्ट को रिमूव करना। अच्छा सारे वेस्टेज को अगर आप रिमूव कर दो तो क्या बचेगा फिर? Zero waiting time, zero inventory, यानी फालतू फंड में हम स्टोर करके नहीं रखने वाले। पुल प्रोसेसिंग, ध्यान देना जरा, pull processing, it is not push processing, it is pull. जितने की रिक्वायरमेंट है उतना ही काम करो। पुल सप्लाई चेन, कस्टमर जो मांग रहा है वही बेचो। Continuous finding ways to reduce processing time. Improvement is not a one time process, improvement is a continuous process. तो इन सब वेस्ट को जब रिमूव कर दोगे तो ये आने वाला है आपका नेट रिजल्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। जस्ट इन टाइम, जैसा कि नाम से ही मालूम पड़ रहा है, जिस वक्त जरूरत हो, जस्ट इन टाइम।
तो जस्ट इन टाइम का मतलब है just in time, just in time को दो कैटेगरी में तोड़ते हैं, जस्ट इन टाइम परचेज और जस्ट इन टाइम प्रोडक्शन। दो कैटेगरी में, just in time purchase, just in time production. यानी कि जब कस्टमर डिमांड कर रहा हो, कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस कर दिया है, अब करो production, just in time production करना है, कस्टमर डिमांड कर दिया है, अब खरीदो raw material, just in time purchase. यानी कि जब जरूरत हो तभी खरीदो, जब जरूरत हो तभी खरीदो। नॉलेज का भी ऐसा ही है, जब रिक्वायरमेंट हो ज्यादा नॉलेज लो, जब लगे कि अभी कम रिक्वायरमेंट है तो कम नॉलेज लो। एग्जाम्पल देता हूं आपको, जो रिक्वायरमेंट अभी आपको एग्जाम पास करने के लिए उतनी स्टडी करो, उसी को बार बार रिवाइज करो, एग्जाम को समझो। रैंकर्स टॉपर्स वो लोग होते हैं जो बार बार रिवाइज करते हैं, यानी आपको अपने कंटेंट को फिक्स करना होगा, उसी को बार बार रिवाइज करना होगा। costing के लिए आप निश्चिंत रहो, जो बुक्स मैंने आपको दी हैं theory की, प्रैक्टिकल क्वेश्चन की, जो कॉन्सेप्ट मैंने कराए हैं मोर देन सफिशिएंट, उन्हीं को आप दो तीन बार रिवाइज कर लो, बात बन गई। हाँ, सीए बनने के बाद फिर आपकी मर्जी है, अगर आप costing डिपार्टमेंट में चले गए तो पढ़ो नए नए मॉडल्स, अगर आपने अपना बिजनेस खोल लिया तो पढ़े नए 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 मॉडल्स, सीखो बिजनेस कैसे होता है। बिजनेस करना भी एक सीखने वाली बात है। इंडिया में क्या है, शॉप खोल ली, सामान रख लिया, बिजनेस कर लिया। नहीं, बिजनेस करना भी एक सीखने वाली बात है। कैसे कस्टमर की नीड को आइडेंटिफाई करते हैं, कस्टमर चाहता क्या है, कैसे कस्टमर की उस नीड को फुलफिल करते हैं, कौन सा काम कैसे करें, मार्केट की सिचुएशन क्या है, प्राइसिंग कैसे रखें, क्या प्राइस रखें, और कैसे अपने आप को कॉम्पिटिटर से अलग, ऊंचा, बेहतर बताएं। तो ये क्या है, स्ट्रेटेजी है जो हम CA final strategic cost management and performance evaluation subject में डिटेल में पढ़ते हैं। अब आप बताओ, ये सारी बातें पढ़ के मजा नहीं आ रहा, सुन के आपको अच्छा नहीं लग रहा, आपको बात समझ में आ रही थी कि इतना आसान है बिजनेस करना, अच्छा हाँ सर ये भी टेक्निक है, अरे हाँ सर ये भी टेक्निक है, बात तो सही कही। तो जब आपको फील हो रहा बात तो सही कही, तो फिर मुश्किल क्या है इसके अंदर? मॉडल्स कोई मुश्किल है? अरे नाम ही तो मॉडल्स है। कुल मिला के अगर आम लैंग्वेज में कहूँ, कुछ बात है, किसी की सीख है जो हम सीख रहे हैं, किसी की ऑब्जर्वेशन है जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो ये क्या है, लर्निंग। तो just in time production and just in time purchase, जब रिक्वायरमेंट हो तभी खरीदें। इसके बाद आ जाए page number three, three point one zero, page number three point one zero, page number three point one zero पे आ जाए, पेज नंबर थ्री पॉइंट वन जीरो।
पहले ये पढ़ लें 3.9 पर, performance measurement in a JIT system. Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिट सिस्टम आपने इंप्लीमेंट कर दिया, ये पता कैसे चले सक्सेसफुल रहा या फेलियर। आपने मेरे द्वारा बताए गए प्लान को इंप्लीमेंट कर दिया, ये कैसे पता पड़े सफलता हाथ लगी या निराशा। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिनकी मदद से कंपनी इस बात को पहचान सकती है कि जिट को इंप्लीमेंट करने के बाद जिट को इंप्लीमेंट करना सक्सेसफुल रहा या फेलियर। अगर सक्सेसफुल रहा तो जिसने इंप्लीमेंट किया उसके लिए तालियाँ, और अगर फेलियर रहा तब तो ढूंढो क्या कमी रह गई, कहाँ पे हमने गड़बड़ कर दी। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट है आपका इन्वेंट्री टर्नओवर। टर्नओवर माने क्या होता है? सेल। लेकिन यहाँ पे टर्नओवर का मतलब है आना चले जाना, आना चले जाना, आना चले जाना। <coughs> यानी कि अगर मटेरियल फैक्ट्री में स्टोर रूम में आता है और तुरंत इस्तेमाल हो जाता है, इसका मतलब है इन्वेंट्री टर्नओवर बढ़ गया है, इसका मतलब है इन्वेंट्री होल्ड करने की रिक्वायरमेंट कम हो गई है, और इसका मतलब है जिट को इंप्लीमेंट करना सफल हो गया है। Point number two, point number two है आपका सेटअप टाइम। अगर सेटअप टाइम कम हुआ है, मशीन को ऑन कर दो और जब वो काम करने की स्थिति में आए उसको बोलते हैं सेटअप टाइम। जैसे एक बड़ा ही बेसिक एग्जांपल, जब सुबह सुबह आप उठते हैं, 6 बजे उठो, 7 बजे, 8 बजे, 9 बजे या 10 बजे, कभी भी उठो आप, उठने के बाद कम से कम 10 से 12 मिनट या 15 मिनट आपको लगते होंगे, तब आपको लगता होगा कि हाँ मैं उठ गया हूं और मेरा आलस चला गया है, अब मैं कुछ काम कर सकता हूं, चाय पी सकता हूं, पानी पी सकता हूं, फोन को चार्जिंग में लगा सकता हूं। तो ये जो 15 मिनट है ये क्या है? Setup time. ये 10 मिनट क्या है? Setup time. ऐसे मशीन में होता है, वर्कर सुबह सुबह आया, मशीन को ऑन किया, मशीन को ऑन तो कर दिया, लेकिन थोड़ा समय लगता है मशीन को काम करने की स्थिति में आने के लिए, उसे बोलते हैं सेटअप टाइम। ऐसे घर में आपके वॉशिंग मशीन होगी, वॉशिंग मशीन को ऑन कर दो, कुछ टाइम लेगी वो, उसके बाद कपड़ों को ऑटोमेटिकली धोना शुरू करेगी, तो it is a setup time. तो अगर जिट को इंप्लीमेंट करने से सेटअप टाइम कम हो गया है, इसका मतलब है कि जिट इंप्लीमेंट करना सफल रहा।
तीसरा पॉइंट है आपका कस्टमर कंप्लेंट्स। व्यापार का मेन व्यक्ति कौन है? कस्टमर। अगर कस्टमर की कंप्लेंट्स कम हो गई है, कस्टमर की कंप्लेंट्स कम हो गई है, या कस्टमर कंप्लेन कर रहा है उसको आप टाइमली रिजॉल्व कर पा रहे हो, it means जिट को इंप्लीमेंट करना सफल रहा। चौथा पॉइंट स्क्रैप। वेस्टेज कम हो गया, स्क्रैप कम हो गया, इसका मतलब है जिट को इंप्लीमेंट करना सफल हो गया। कॉस्ट ऑफ क्वालिटी, अगर appraisal cost, prevention cost, internal failure cost, external failure cost कम हो गई है, it means जिट को इंप्लीमेंट करना सफल हो गया है। अगला पॉइंट है कस्टमर सर्विस। कस्टमर को अगर टाइम पर सर्विस मिल रही है, कस्टमर को कोई फिनिश गुड्स बेचा और बाद में मालूम पड़ा कि वो डिफेक्टिव था, टाइम पे रिप्लेस कर दो, टाइम पे रिपेयर कर दो, और अगर ऐसा कर पा रहे हो अब, इसका मतलब है कि जिट को इंप्लीमेंट करना सफल रहा। सातवां पॉइंट है आइडियाज जनरेटेड। जिट को इंप्लीमेंट करने के बाद अगर आपको ऐसा फील हुआ है कि आपकी कंपनी के अंदर एम्प्लॉयज की इन्वॉल्वमेंट बढ़ गई है, अब वो बात बात पर आकर आपको सजेशन देते हैं, वो बताते हैं कि सर इस काम को ऐसे बेहतर कर सकते हैं, ये नया आइडिया इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इसका मतलब है कि जिट को इंप्लीमेंट करना सफल रहा। तो ये सारे वो पॉइंट्स हैं जिनकी मदद से हम जान सकते हैं कि जिट को इंप्लीमेंट करना सफल रहा या फेलियर रहा। तो ऐसे ही आप भी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जिट को इंप्लीमेंट कर कर ये समझ सकते हो। अच्छा, आप कैसे जिट इंप्लीमेंट करोगे? आप कैसे जिट को इंप्लीमेंट करोगे? जस्ट इन टाइम। आप इसको ऐसे इंप्लीमेंट कर सकते हो कि जो प्लानिंग आपने बनाई है, जो प्लानिंग आपने बनाई है उस प्लानिंग को आज ही पूरा करना है अकॉर्डिंग टू प्लान, तो कर दो जस्ट इन टाइम। और देखो अगर आपने प्लान को अचीव कर लिया है, इसका मतलब जिट को इंप्लीमेंट करना सफल रहा। चलिए आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर 3.16 पे आ जाइए। Page number 3.16, page number 3.16। Kaizen costing, ये शब्द कुछ अजीब नहीं लगा बोलने में, काइजन costing बिल्कुल लगेगा क्योंकि ये जापानीज वर्ड है। कौन सा वर्ड है ये? Japanese word.
जापानीज वर्ड, इसका मतलब है चेंज फॉर बेटर। क्या मतलब है इसका? Change for better. चेंज करो और बेहतर हो जाओ। Japanese word kaizen, change for better. Kaizen costing concept ये बोलता है कि एक कंपनी को छोटे छोटे इंप्रूवमेंट्स, छोटे छोटे इंप्रूवमेंट्स कॉन्टिन्यूअस बेसिस पर अपने सभी इंप्लॉइज को इन्वॉल्व करके करते रहने चाहिए। छोटे छोटे इंप्रूवमेंट कॉन्टिन्यूअस बेसिस पर अपने सभी इंप्लॉइज को इन्वॉल्व करके करते रहने चाहिए। इसे बोलते हैं काइजन costing. एग्जाम्पल के लिए आप अपने इंप्लॉइज को बोल दो कि अगर कोई पेपर बिना प्रिंट किए भी काम हो सकता है तो प्रिंट ना करें, तो क्या हुआ, आपकी पेपर कॉस्ट बढ़ जाएगी। अगर कंपनी के अंदर पांच एसी लगे हैं, सिर्फ चार एसी को चलाकर भी काम हो सकता है, तो पांचवें एसी की जो कॉस्ट है वो बच जाएगी। तो छोटा सा चेंज किया आपने और कुछ बेहतर हुआ, कॉस्ट में कुछ कमी आ गई। छोटे छोटे इंप्रूवमेंट। अगर कोई वर्कर, अगर कोई वर्कर छोटा सा भी आइडिया लेकर आए तो उसको अप्रिशिएट करो, उसके आइडिया को समझो, उसके संग बैठो, उस आइडिया को डिस्कस करो और अगर एडवांटेज लगती है उस आइडिया से उसको इंप्लीमेंट करो। और उससे अगर costing में कुछ एडवांटेज आता है, costing में एडवांटेज का मतलब क्या है, कॉस्ट का कम होना, तो उस बेनिफिट को उसके संग शेयर करो। जरूरी नहीं कि सिर्फ फाइनेंशियल बेनिफिट को शेयर करना है, आप उसको अवार्ड दे दो, थोड़ा सम्मानित कर दो, रिकॉग्निशन दे दो। तो ये सब काम करने पड़ेंगे according to kaizen costing concept. अच्छा, काइजन costing ने कुछ प्रिंसिपल बताए हैं, कुछ प्रिंसिपल अगले पेज पर आ जाओ, यानी कुछ सिद्धांत काइजन costing प्रिंसिपल के। सिद्धांत नंबर वन, ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट, यानी धीरे धीरे हौले हौले इंप्रूवमेंट करते रहो। कोई बड़ा इंप्रूवमेंट करने की जरूरत नहीं, कोई बड़ा खर्चा करने की जरूरत नहीं, कोई बड़ा ईआरपी इंप्लीमेंट मत करो, छोटे छोटे इंप्रूवमेंट कर लो। दूसरा point, collective decision making. Ensure करो कि कंपनी के अंदर जितने भी इंप्लॉइज काम करते हैं, चाहे वो लो लेवल स्टाफ हो, मिडिल लेवल स्टाफ हो या टॉप लेवल स्टाफ हो, ये सभी के सभी इंप्लॉइज कलेक्टिवली डिसीजन लें, डिसीजन में पार्टिसिपेट करें। जब दो इंप्लॉइज आपस के अंदर ढंग से बर्ताव नहीं करते तो इसका इंपैक्ट कंपनी की सेल के ऊपर पड़ता है, कंपनी के मुनाफे के ऊपर पड़ता है। वो कहीं ना कहीं अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स को बिजनेस में डाल देते हैं, जिससे बिजनेस की सेल के ऊपर इंपैक्ट पड़ जाता है, बिजनेस की सेल कम हो सकती है। कोशिश करो दोनों इंप्लॉइज को समझाने की कि ऐसी गलती मत करो, आपस में अपनी पर्सनल लाइफ और अपनी प्रोफेशनल लाइफ को अलग अलग रखो।
तीसरा पॉइंट है no limit to the level of improvement. कहने का मतलब है improvement is a continuous process. इस बात को दिल से मान लो। आज कोई काम आपने बेहतर कर दिया, इसका मतलब ये नहीं है कि वो काम उतनी बेहतर कर सकते हैं, उस काम को और बेहतर कर पाना पॉसिबल है। जिस डीप लेवल से मैं आपको पढ़ा रहा हूं, इससे बेहतर डीप लेवल से पढ़ा पाना भी पॉसिबल है। तो there is no limit to improvement, improvement हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए बात करता हूं यहां पर अमिताभ बच्चन की। ये एक ऐसे कलाकार हैं जो हर प्रकार की एक्टिंग कर लेते हैं, हर प्रकार की, कैसी भी एक्टिंग। शुरू से इनका ग्राफ देखो आप, तो इंप्रूवमेंट आराम से इंप्रूवमेंट करते जाते हैं, इंप्रूवमेंट करते जा रहे हैं, मतलब चेंज को अडॉप्ट करते जाते हैं। जो कंपनी चेंज को अडॉप्ट नहीं करती, जो व्यक्ति चेंज को अडॉप्ट नहीं करता, वो बेकार हो जाता है, रिडंडेंट हो जाता है। तो improvement is a continuous process. अगला पॉइंट है स्टैंडर्ड्स को सेट करो और इंप्रूव करने की कोशिश करो, यानी कि कॉस्ट के स्टैंडर्ड सेट करो। इस पेन को बनाने में मैक्सिमम चालीस रुपए का खर्चा आना चाहिए। अब अपने वर्कर्स को, अपने परचेज मैनेजर को, अपने प्रोडक्शन मैनेजर को बता दो कि भाई चालीस रुपए, चालीस रुपए के अंदर ये एक पेन बन जाना चाहिए एज पर स्टैंडर्ड कॉस्ट। अगर आपने कुछ कॉस्ट बचाई तो वो कॉस्ट का बेनिफिट फिफ्टी फिफ्टी शेयर करेंगे। अगर चालीस रुपए की जगह आपने तीस रुपए में इस पेन को बना दिया, यानी कंपनी के लिए दस रुपए पर पेन आपने बचाए, तो पांच रुपए पर पेन आप सब में इंसेंटिव के रूप में बांट दिया जाएगा। तो इससे कंपनी के एम्प्लॉयज को अच्छा लगेगा और ये इंप्रूवमेंट है। फोकस करो वेस्ट को एलिमिनेट करने पर और प्रोडक्टिविटी को इंप्रूव करने पर। आखिरी पॉइंट है ऑल एम्प्लॉयज ऑल एरिया, इसकी बात तो हम कर ही चुके हैं। <coughs> तो ये थी आपकी सेकंड टेक्निक काइजन costing, वेस्ट को रिमूव करने की, सिस्टम को इंप्रूव करने की। अच्छा जी, ये केस स्टडी है पेज नंबर 3.18 पर। अभी पिछली जो वीडियोस यूट्यूब पर डाली हमने, उस पर कुछ स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सर एग्जाम के अंदर केस स्टडी का सॉल्यूशन कैसे लिखना है, थोड़ा इसके ऊपर भी गाइड करो। तो ये पॉइंट काफी लोगों ने लिखा और मुझे अच्छा लगा कि हाँ यार ये पॉइंट के ऊपर मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। तो आज पेज नंबर 3.8 पे केस स्टडी है, केस सिनेरियो, इसको पढ़ के एग्जाम में कैसे लिखना है आपको बताता हूं। बहुत ध्यान से समझना, कूल तरीके से, कोई मन में स्ट्रेस मत लेना, आराम आराम से पढ़ेंगे। M India limited, M I L, is an automobile manufacturer in India. ये कंपनी इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग करती है and is subsidiary of Japanese automobile and motorcycle manufacturer Lion. एक जापानीज कंपनी है, काइजन costing वर्ड जापानीज था, एक जापानीज कंपनी है, उसकी सब्सिडरी है एम आई एल, और ये कंपनी इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग करती है।
तो ये बनाकर बेचती क्या है? It manufactures and sells a complete range of cars from entry level to hatchback to sedan, यानी हर प्रकार की कार ये कंपनी बनाकर बेचती है। बहुत ही बढ़िया बिजनेस है उभरती हुई इकोनॉमी का। लेकिन अगर इकोनॉमी में स्लो डाउन आ जाए तब, जैसा कि अभी आया हुआ है, अगर इकोनॉमी के अंदर स्लो डाउन आ गया तो शुरुआत में सबसे पहले कार की सेल कम हो जाती है। Has a present market share of 22% of the Indian passengers car market. अभी 22% इसका मार्केट शेयर है, यानी कि पूरी मार्केट में अगर 100 गाड़ियां बिकती हैं तो 22 गाड़ियां ये कंपनी बेचती है। ये शेयर कम है कि ज्यादा, बिना कंपैरिजन के हम कह नहीं सकते। MIL uses a system of standard costing to sets its budget. ये क्या करती है? स्टैंडर्ड costing टेक्निक को अप्लाई करती है। आपके मन में आ रहा होगा सर स्टैंडर्ड costing टेक्निक तो सभी अप्लाई करते हैं, ऐसा नहीं है। आप छोटे-छोटे बिजनेसमैन को, छोटे-छोटे दुकानदारों को देखो, वो कभी सोचते ही नहीं कि कितना खर्चा आना चाहिए। क्या घर बनाते वक्त कभी आपके पड़ोसी ने सोचा कि कितना खर्चा आना चाहिए? इसका मतलब है उसने स्टैंडर्ड costing का इस्तेमाल नहीं किया। तो ये कंपनी स्टैंडर्ड costing का इस्तेमाल करती है। Budgets are set semi annually by the finance department after approval of board of directors at MIL. ध्यान देने की बात है, स्टैंडर्ड costing तो ये फॉलो करते हैं, बट साल में सिर्फ दो बार, साल में सिर्फ दो बार बजट बनाते हैं, यानी साल में सिर्फ दो बार स्टैंडर्ड costing के टारगेट को सेट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, सेट कौन करता है? फाइनेंस डिपार्टमेंट। किससे अप्रूवल लेकर? डायरेक्टर से। तो finance department prepares variance report each month for review in board of directors meeting where actual performance is compared with budgeted figures. Standard costing निकालते हैं हर छह महीने में, but variance, material cost variance, labour cost variance, variable overhead cost variance, fix overhead cost variance, sales variance, profit variance, ये सारे के सारे वेरिएंस निकाले जाते हैं मंथली बेसिस पर। Mister Suzuki, CEO of the Leon, is of the opinion that Kaizen costing method, underline करते हैं, Kaizen costing method should be implemented as a system of planning and control in the MIL. यानी कि कंपनी का सीईओ क्या नाम है? मिस्टर सुजुकी। आपको लग रहा होगा सर ये तो स्कूटर जैसा कुछ नाम हो गया, लेकिन बाहर का नाम भैया मिस्टर सुजुकी, जापानी होगा ये भी। तो इन्होंने क्या बोला, काइजन costing को इंप्लीमेंट करना है। अच्छा, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आएगा तो क्या आप समझ जाओगे कि किस मॉडल की बात कर रहा है ये?
सर क्वेश्चन चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है काइजन costing मेथड, तो हम क्यों नहीं समझेंगे? बिल्कुल ठीक कहा आपने। अब पढ़ते हैं रिक्वायरमेंट क्या है। Recommend the key changes vital to M I L's planning and control system. क्या लगता है आपको ऊपर के पैराग्राफ के अंदर क्या हमें कुछ बताया गया है कि कंपनी किस तरीके से प्लानिंग करती है, कैसे कंट्रोल करती है? बताया गया है। छह महीने में एक बार स्टैंडर्ड सेट की जाते हैं और वेरिएंस एनालिसिस तो हर महीने निकाला जाता है। अच्छा, कौन बनाता है ये रिपोर्ट? Finance department. किससे अप्रूवल लेकर? डायरेक्टर से। अच्छा, to support the adoption of kaizen costing concept. अगर ये केस स्टडी वाला क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो हम कैसे लिखेंगे या इसे कैसे लिखना चाहिए, मैं आपको बताता हूं। <coughs> सबसे पहले देखेंगे कि ये कितने नंबर का है। मान लेता हूं आठ नंबर का है। तो देखो इसके अंदर बताना क्या है, की चेंजेस, वो बदलाव जो कंपनी को करने चाहिए ताकि काइजन costing को इंप्लीमेंट कर सकें। यानी काइजन costing को इंप्लीमेंट तो ये करना चाहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये पूछ रहे हैं हमसे एग्जाम हॉल में कि बता दो, बता दो वो कौन-कौन से बदलाव करूं कि कंपनी में काइजन costing को इंप्लीमेंट कर दूं, प्लानिंग कंट्रोल सिस्टम को इंप्रूव कर दूं। तो देखो सबसे पहले इसमें क्या करना चाहिए एग्जाम के अंदर, सबसे पहले काइजन costing कॉन्सेप्ट का मीनिंग लिखना चाहिए कि क्या होता है जी काइजन costing कॉन्सेप्ट। जैसे इस पहले को ये जापानीज वर्ड है, small small improvement on a continuous basis involving all the employees of all the areas. तो लिख दो पहले मीनिंग, तो पहले हमने लिख दिया मीनिंग, उसके बाद लिख दो प्रिंसिपल्स। अभी पढ़े थे हमने पांच छह प्रिंसिपल, तो दो तीन चार प्रिंसिपल यहां पे लिख दो। अब यहां पे लिखो तीसरे में की चेंजेस, की चेंजेस। अब देखो इस केस स्टडी का आंसर उतना बेहतर होगा जितना बेहतर आप सोच सकते हैं, जितना अच्छा आप सोच सकते हैं उतना बेहतर होगा इसका आंसर। क्या इसके आंसर के कुछ पॉइंट फिक्स हैं? ऐसा नहीं है। जितना बेहतर आप सोच पाओगे। तो देखो सोचने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली बात यहां पर एक थोड़ा सा ये मिस मतलब कुछ गैप लगा कि स्टैंडर्ड कॉस्ट तो निकालते हैं छह महीने की और वेरिएंस निकालते हैं हर महीने। तो पहला चेंज मैं क्या बोलूंगा इसको, मैं चेंजेस कहां लिखूं, मैं चेंजेस यहां लिख देता हूं। पहला चेंज मैं क्या बोलूंगा इसको कि स्टैंडर्ड costing मंथली निकालो और वेरिएंस रिपोर्ट वीकली निकालो। ये मैं पहला चेंज सजेस्ट करूंगा। स्टैंडर्ड costing तो मंथली निकालो और, अ, वेरिएंस रिपोर्ट वीकली निकालो। ये है पहला चेंज। तो लिखता हूं इसको Make standard costing on monthly basis and calculate calculate variance report on weekly basis. अब देखो मैंने ये पॉइंट लिखा, अब बताओ कोई मुश्किल है इस पॉइंट को सोच पाना? दूसरा पॉइंट, अभी मैंने क्या देखा कि स्टैंडर्ड को सेट करने के अंदर सिर्फ फाइनेंस डिपार्टमेंट सेट करता है। आपको लगता नहीं कि बाकी और भी जो एम्प्लॉयज एक्चुअल में काम करते हैं उनका भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए? प्रोडक्शन मैनेजर को बिठाओ यहां पर, परचेज मैनेजर को बिठाओ यहां पर, एम्प्लॉयज लेबर्स को बिठाओ यहां पर, उनके सीनियर को यहां बिठा दो, उनके रिपोर्टिंग ऑफिसर को बिठा दो यहां पर। कुल मिलाकर बात क्या है, इंश्योर इन्वॉल्वमेंट ऑफ ऑल एम्प्लॉयज। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, ensure involvement of all employees of all areas. तो मेरे हिसाब से ये दूसरा चेंज इस कंपनी को करना चाहिए। अच्छा, क्वेश्चन को और पढ़ते हैं, और क्या निकाल सकते हैं हम इसके अंदर, और क्या निकाल सकते हैं? तो भाई कंपनी अगर बार बार स्टैंडर्ड कॉस्ट सेट कर रही है तो क्या चाहती है कंपनी? कंपनी चाहती है कॉस्ट को बढ़ने नहीं देना, कॉस्ट को बढ़ने नहीं देना। तो इससे एक कदम और आगे चले जाओ, कॉस्ट रिडक्शन प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करवा दो। तो तीसरा चेंज कि entity should focus on cost reduction program. ये तीन पॉइंट मैंने यहां पे लिख दिए। कोई और भी पॉइंट अगर आपके मन में आते हैं तो आप लिख दें। अब जरा देखो, एग्जाम में जब लिखना है तो ऐसे लिखना है पॉइंट वाइज। मैंने यहाँ पे दो लाइन में पूरा पॉइंट लिखा, इसको आप तीन साढ़े तीन लाइन तक कवर कर लो। इसको मैंने एक लाइन में लिख दिया, ensure involvement of all employees of all areas, थोड़ा सा इसे आप इलेबोरेट कर दो। थर्ड पॉइंट बहुत शॉर्ट में लिखा, इसको इलेबोरेट कर दो कॉस्ट रिडक्शन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बस यही तरीका है कि स्टडी के क्वेश्चन को एग्जाम में सॉल्व करने का। पूरे नंबर मिलेंगे, आंसर पॉइंट वाइज लिखना, कीवर्ड्स को अंडरलाइन कर देना, आंसर लिखते वक्त फॉन्ट साइज बड़ा होना चाहिए, ताकि कम लिखो और ज्यादा दिखे, ताकि कम लिखो और ज्यादा दिखे। तो पेपर चेक करने वाले व्यक्ति को मन में ऐसी फीलिंग आएगी, यार इस बच्चे को बड़ी नॉलेज है यार, इस बच्चे ने बहुत डीपली पढ़ाई करी है, बहुत डिटेल में पढ़ाई करी है, इसको पूरे आठ में से आठ नंबर दो के स्टडी के इस क्वेश्चन में। तो कैसा लगा ये क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका, क्वेश्चन को समझने का तरीका कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो नीचे वीडियो में कमेंट करो और मुझे बताओ, ताकि मुझे मालूम पड़े कि हाँ आप तक बात पहुंच गई है, आप समझ गए हो एग्जाम में कैसे लिखना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर इन पॉइंट्स को नोट करना हो तो वीडियो को पॉज कर लेना और लिख लेना। जितना बेहतर आप सोच सकते हो उतना बेहतर इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। अगले पेज पे आ जाओ, फाइव एस। ये भी एक टेक्निक है और ये भी जापानीज वर्ड की तरफ इशारा करती है, जापानीज वर्ड्स। ये भी एक टेक्निक है, ये भी एक टेक्निक है। अच्छा, यहां पर एक, एक, एक छोटी सी बात मेरे मन में आ रही है, उसको पहले बताता हूं फिर आपको ये बताऊंगा, आपको बात समझ में आएगी गोली की तरह। कभी-कभी घर के अंदर आपके माता-पिता ने या किसी ने आपको डांटा होगा, ताना कसा होगा इस बात पर कि जहां बैठे हो उसे साफ तो कर लो। बोला कि नहीं बोला? जहां बैठे हो उसे साफ तो कर लो। और कुछ दोस्तों ने भी ताना मारा होगा, अरे गंद में बैठ गया यार। और कुछ दोस्त इससे आगे बढ़ गए होंगे, उन्होंने कटाक्ष मार दिया होगा कि, कि कोई भी कहीं बैठता है। अब मैं उस जानवर का नाम लेना नहीं चाहता, आप जहां समझ गए मेरी भावनाओं को, मैं उस जानवर का नाम लेना नहीं चाहता जिसका रेफरेंस यहाँ पे देते हैं कि वो भी पूंछ झटक कर बैठता है। समझ गए आप मेरी बात? कई बार आपके दोस्तों ने कहा होगा कि भाई गंदगी में बैठ गया, कम से कम उस जानवर से सीख ले, वो भी पूंछ झटक कर सफाई करके बैठता है। अगर आप इशारों इशारों में समझ गए कि जानवर कौन है तो नीचे कमेंट करो, बताओ मेरे को कि हाँ सर ये पूरी लाइन ये वाली है, ताकि जो स्टूडेंट नहीं समझ पाएगा वो कमेंट में जाके देख लेगा कि आखिर इसका मतलब क्या है। समझ गए बात? कुल मिलाकर बात यह है कि जो वर्क स्पेस है जहां पर एक्चुअल में काम करते हैं एम्प्लॉयज, उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखो, ये बोलती है फाइव एस अप्रोच। ये जापानीज वर्ड है। यहां पर मैं पांच शब्द बताऊंगा और पांचों के पांचों शब्द शुरू होंगे अल्फाबेट एस से, इसलिए इसका नाम रखा five S approach. Japanese approach है। शुद्ध हिंदी लैंग्वेज के अंदर जो वर्क स्पेस है उस वर्क स्पेस के ऊपर सारी फाइल्स प्रॉपरली अरेंज तरीके से रखी जानी चाहिए। वर्क स्पेस साफ सुथरा होना चाहिए ताकि एम्प्लॉय का वहां बैठकर काम करने का मन करे कि आज तो काम करेंगे, मजा आएगा। ऐसा ना हो कि जब सुबह सुबह वो दफ्तर में आए और देखे कि कीपैड के ऊपर मिट्टी जमी है, माउस गंदा हो रहा है, सीट गंदी है, काम करने का मन खराब हो जाता है, काम में एफिशिएंसी कम हो जाती है। तो इस बात पे फोकस करती है फाइव एस अप्रोच। और इस अप्रोच का ऐसा मानना है कि अगर फाइल्स को सिस्टमेटिकली रखोगे आप, फाइल्स को प्रॉपरली अरेंज करोगे, कम इस्तेमाल होने वाली फाइल्स को पीछे रखो, तुरंत इस्तेमाल होने वाली फाइल्स को आगे रखो, तो ये बोलता है इससे पीपल मूविंग टाइम कम होता है, वेस्ट कम होता है, सिस्टम बेहतर बनता है। समझ में आ गई बात? यहां पर मैं एक केस स्टडी की बात करूंगा और वो केस स्टडी एग्जाम के अंदर आ चुकी है और वो केस स्टडी सीए साहब से संबंधित है कि आखिर सीए साहब चाहते थे कि उनकी फर्म के अंदर फाइव एस अप्रोच को इंप्लीमेंट किया जाए। तो उन्हें बताओ कि क्या है फाइव एस अप्रोच। और आपको इस अप्रोच को बताने से पहले बोल दूं कि इस अप्रोच को भी आप अपनी स्टडी के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हो। कैसे? अपनी बुक्स को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करो, जो सब्जेक्ट आजकल पढ़ रहे हो उनकी किताबें आगे रखो, जो सब्जेक्ट रिवाइज कर रहे हैं उनकी किताबें पीछे रखो, जो सब्जेक्ट पूरे कर चुके हो या ग्रुप पास कर लिया है उन किताबों को स्टडी रूम से हटा दो, है ना। प्रॉपर जगह जहां पर आप पढ़ाई करते हो प्रॉपर सफाई होनी चाहिए, किताबों पे कपड़ा मरवाना चाहिए, किताबों को साफ रखो ताकि पढ़ने का मन करे। जो नोट्स आप बनाते हो उसको अच्छे से बनाओ, अच्छी सी नोटबुक लो, दो कलर के पेन लो, एक ले लो ब्लू पेन और एक ले लो रेड पेन। क्वेश्चन है, हेडिंग है, रेड से लिखो, नीचे आंसर ब्लू से लिखो, ग्रीन से लिखो। अगर ऐसी कॉन्सेप्ट रजिस्टर आप बनाओगे, जैसा कि मैं क्लास के अंदर पढ़ाते हुए बोलता हूं कि ऐसा कॉन्सेप्ट रजिस्टर बनाओ, तो जब ऐसा कलरफुल साफ सुथरा कॉन्सेप्ट रजिस्टर आप बनाओगे ना, तो आपका बार बार मन करेगा यार इसे रिवाइज कर लेते हैं, यार इसे रिवाइज कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि वो चमक रहा है, साफ सुथरा है। तो जाने अनजाने में आप मेरे कहने पर अगर चलते हो तो कौन सी अप्रोच आपने इंप्लीमेंट करी? फाइव एस अप्रोच। तो देखो यहां पर पांच शब्द हैं और पांचों के पांचों शब्द की शुरुआत अल्फाबेट एस से होती है। तो पहले मैं जापानीज वर्ड यहां पर बोलूंगा, ये सारे जापानीज वर्ड हैं। हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा डिफरेंट हो as compare to actual Japanese, because मैं तो इंडियन हूं। <coughs> पढ़ेंगे, आपको बताऊंगा एग्जाम में शब्द लिखना जरूरी है कि नहीं है। सबसे पहला है सीरी, फिर है सीटन, सीसो, सिक्तेसु, सित्सुके। ये पांच जापानीज वर्ड है। आपको लग रहा होगा ना सर कुछ लैंग्वेज डिफरेंट हो गई, बिल्कुल लगेगा, लेकिन घबराओ मत। अगर एग्जाम के अंदर ये फाइव एस अप्रोच के बारे में आ जाता है, ये पांच शब्द अगर आपको याद हो गए तब तो बात ही अलग है, फिर तो कोई बात कहने की है ही नहीं। लेकिन अगर ये पांच शब्द आपको याद नहीं रहे तो उन पांच शब्द के बदले हमने पांच हिंदुस्तानी शब्द बना लिए हैं और स्टडी मैट के अंदर वो शब्द लिखे हुए हैं। Sort, set in order, shine, standardize and sustain.
आप नोट करो, ये पांचों के पांचों शब्द भी एस से ही शुरू होते हैं। एक सेकंड जरा मैं पानी पी लेता हूं। सबसे पहला पॉइंट है आपका, सबसे पहला एस है आपका सॉर्ट। सॉर्ट बोलता है कि वर्क स्पेस पर अपनी फाइल्स को अननेसेसरी एक्यूमुलेट मत होने दो। अपने स्टडी रूम के अंदर अननेसेसरी पुराने रफ रजिस्टर, पुराने खराब हुए कैलकुलेटर इकट्ठे मत होने दो। समझ में आ गई बात? तो सॉर्ट यानी जो बेकार सामान है, खराब सामान है, अननेसेसरी फाइल्स हैं, उनको एक्यूमुलेट मत होने दो। प्रॉपरली सॉर्ट करो, उनको प्रॉपरली अरेंज करो। खराब वाले को बाहर फेंको या कबाड़ी को भेज दो, अंदर मत रखो। दूसरा पॉइंट है आपका सेट इन ऑर्डर। ऑफिस के अंदर फाइल्स को, मटेरियल को, कोई भी रिक्वायर्ड चीज को, कोई भी नट बोल्ट या कोई भी टूल्स हैं, उनको इस तरीके से अरेंज करो कि वो आपको आसानी से मिल जाए। इसको बोलते हैं इजी टू आइडेंटिफाई मोड। क्या बोलते हैं? इजी टू आइडेंटिफाई मोड। आराम से मिले, टेंशन ना लेनी पड़े। आप बुक्स को इस प्रकार से अरेंज करो कि आपको आराम से मिले। costing की बुक्स ये रही, अकाउंट्स की बुक ये रही, एसएफएम की बुक्स ये रही, properly set in order. Third point है आपका शाइन। शाइन माने चमकना। जहां पर आप पढ़ाई करते हो, जहां पर एम्प्लॉइज काम करते हैं, वो जगह साफ सुथरी होनी चाहिए। ये बोलता है पॉइंट नंबर तीन। अगर साफ सुथरी होगी तो एक अंदर से एक मेंटली एक फीलिंग आती है कि आज अच्छा काम करेंगे, बेहतर काम करेंगे, मन से काम करेंगे। एक फीलिंग आती है कि भाई वर्क स्पेस बड़ा साफ साफ लग रहा है, आज काम करने में मजा आएगा। और ध्यान देना, हर काम में अगर मजा आए तो वो काम काम नहीं, मजा लगता है। चौथा ऐसे आपका स्टैंडर्डाइज, मतलब है हर चीज को रखने के लिए, हर फाइल को रखने के लिए एक स्टैंडर्ड सेट कर दो। जैसे दस कबर्ड हैं, अल्फाबेट ए से लेके अल्फाबेट डी डी से स्टार्ट होने वाली फाइलें यहां पर आएंगी। अल्फाबेट ई से लेकर अल्फाबेट जो भी चार पांच जोड़ लो, वहां की फाइलें यहां तक आएंगी। आप भी ऐसा कर सकते हो। costing की सारी बुक्स, सारी नोटबुक यहां पर रखेंगे पहले कबर्ड में, दूसरे में रखेंगे अकाउंट्स की, तीसरे में एफएम की। तो आपने स्टैंडर्डाइज कर दिया, तो आपका टाइम का वेस्टेज कम से कम होगा, और वेस्टेज का मतलब लीन सिस्टम इंप्लीमेंट हो गया।
अगला पॉइंट है सस्टेन। सस्टेन का मतलब है जो सफाई करने का वादा आपने अपने आप से किया, जो प्रॉपरली अरेंज तरीके से हर चीज को रखने का वादा आपने आप, अपने आप से किया है, उसको सस्टेन करो, उस पर अड़े रहो, उस काम को करते रहो। और ध्यान देना, इस काम को करने के लिए एम्प्लॉय को बार-बार बोलना ना पड़े, यानी कि डू विदाउट बीइंग टोल्ड। अगर कोई काम मुझे बार-बार बोलना पड़ रहा है आपको करने के लिए तो मजेदारी वाली बात नहीं है। उस काम को मैं एक बार बोलूं या दो बार बोलूं और उस काम को आप कर दो, तो इससे मेरा कॉन्फिडेंस आपके ऊपर बढ़ेगा। यहां पर मैं कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं। अगर कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज को कुछ डायरेक्शन दी और एम्प्लॉयज ने उन डायरेक्शंस को टाइम पर कर लिया, तो कंपनी के टॉप मैनेजमेंट का उस एम्प्लॉय के प्रति विश्वास बढ़ेगा और वो ऐसा मानेंगे कि यार इस एम्प्लॉय को अगर हम कोई भी काम दे दें तो ये एम्प्लॉय बहुत ही मन से काम करता है, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। इस एम्प्लॉय को अवार्ड दो, इसको सम्मानित करो, इसकी सैलरी बढ़ाओ, इसको प्रमोशन दो। तो ये पांच पॉइंट हैं, ये पांच एस हैं जिनके बेस पर वर्क स्पेस को प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करने की बात कही गई है। अच्छा, किसने कही ये बात? इसके बारे में स्टडी मैट में कुछ नहीं कहा है, तो चलिए छोड़ते हैं, आपके एग्जाम के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए, ये एक केस स्टडी है और इस केस स्टडी को पढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये केस स्टडी एग्जाम में आ चुकी है, ये केस स्टडी एग्जाम में आ चुकी है। अब पढ़ते हैं इसको। Y and E chartered accountants offer a wide range of specialized multidisciplinary professional services that meet the immediate as well as long-term business needs of client. CA firm में तो आपने भी आर्टिकलशिप की है, कर रहे, कर भी रहे होंगे, तो आपको पता है सीए फर्म के अंदर फाइल्स कैसे रखी जाती हैं, क्लाइंट को कौन-कौन सी सर्विसेज दी जाती हैं, इनकम टैक्स रिटर्न भरनी है क्या, जीएसटी रिटर्न भरनी है क्या, टीडीएस रिटर्न भरनी है क्या, हाँ, हर किसी की फाइल अलग-अलग। तो one of the partner E, क्या नाम भाई साहब का, E, was upset with office documentation. बड़ा दुखी हो गया कि ऑफिस के अंदर कोई फाइल मिलती नहीं है, जब भी फाइल ढूंढो फाइल ही नहीं मिलेगी, पंद्रह मिनट उसी में वेस्ट हो जाते हैं पूरे के पूरे, पूरा मूड खराब हो जाता है। तो one of the partner E was upset with office documentation. E argued that a document management solution is needed. ध्यान देना, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सॉल्यूशन ये क्या होता है मैं आपको बताऊं। जब फर्म बड़ी हो जाती है, <coughs> कौन सी फाइल <coughs> कहां रखी है इस बात को ढूंढने में समय लग सकता है। तो ऐसे में कुछ कंपनियां क्या करती हैं कि अपने पियोन को ये काम दे देती हैं कि फाइल को रेस्पेक्टिव जगह, जहां पर उस फाइल को रखने की जगह बनाई है वहां पर उस फाइल को रखो और उसकी एंट्री इस सॉफ्टवेयर के अंदर कर देना। तो इससे क्या होगा, सीए साहब को जब भी वो फाइल चाहिए होगी वो पहले सॉफ्टवेयर में सर्च मारेंगे और सीधा पियोन को बोलेंगे ई फोर्टी सिक्स, यानी cupboard number E, file number 46। तो तरीका है ये डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर का। The senior partner Y has recently attended a seminar on lean system and here the 5S। लेकिन देखो इसमें क्या हुआ, एक सीनियर पार्टनर थे इसी फर्म के, इन्होंने कहीं सेमिनार अटेंड किया होगा जहां पर लीन सिस्टम की बात किसी प्रोफेसर ने की होगी और इनको मालूम पड़ा 5S अप्रोच के बारे में। लेकिन आप क्यों टेंशन ले रहे हो, आपको तो सीए बनने से पहले मालूम पड़ गया, तो आप तो इन सीए साहब से एक कदम ऊपर हो, तो इनको बाद में मालूम पड़ा, कोई बात नहीं। पहले old syllabus में कहाँ था मॉडल्स, अब आया ना new syllabus के अंदर। He said that old files hide the key files from the eye. ध्यान देना जरा, पुरानी किताबों के चक्कर में, पुरानी फाइलों के चक्कर में इंपॉर्टेंट फाइलें छुप जाती हैं, मिलती नहीं। And force staff to which to use accordingly he desires to implement 5S। चाहते क्या है सीए साहब, 5S को इंप्लीमेंट कर दो। अब रिक्वायरमेंट क्या है, advice on implementation of 5S। अब आप मुझे बताओ केस स्टडी के इस क्वेश्चन के अंदर क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, एडवाइस ऑन इंप्लीमेंटेशन। अरे भाई इंप्लीमेंट तो करना ही पड़ेगा ना, जब टाइम पर फाइल नहीं मिल रही है, अननेसेसरी टाइम का वेस्टेज हो रहा है, तो 5S अप्रोच चैप्टर नंबर 3 लीन सिस्टम एंड इनोवेशन जो हमने पढ़ी है, क्या बोलती है, डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपरली अरेंज करो। तो अब इसमें आंसर में लिखना क्या था, आंसर में 5S अप्रोच को लिखना था। यानी कि केस स्टडी के क्वेश्चन ने सीधे मुंह नहीं बोला कि 5S अप्रोच बताओ, उसने घुमा फिरा के बोला 5S को इंप्लीमेंट करने पर एडवाइस दो। तो आपको 5S अप्रोच के पांचों पॉइंट यहां पे लिखने हैं और साथ में शुरू में हल्का सा मीनिंग कि 5S अप्रोच जापानीज वर्ड है 5, वर्क स्पेस को प्रॉपरली मैनेज करने पे जोर देता है, ये बातें लिखनी है और 5 पॉइंट लिखनी है। और आखिरी में क्या बोलना है, yes it is advised that the firm should implement 5S approach. हो गया काम, मिल गया पूरे के पूरे नंबर। अब बताओ ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो क्या बोलूं, पेपर मुश्किल आया था या पेपर इजी आया था, बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो क्या बोलोगे आप, पेपर मुश्किल था। अब तीसरा चैप्टर हम कर रहे हैं, क्या लगता है आपको केस स्टडी वाले क्वेश्चन बड़े मुश्किल होते हैं, केस स्टडी वाले क्वेश्चन समझ ही नहीं आते, इतने मुश्किल क्वेश्चन होते हैं क्या? बिल्कुल मुश्किल क्वेश्चन नहीं होते, बड़े मजेदार क्वेश्चन होते हैं। सोचो ना, एक बिजनेस की एक्चुअल प्रॉब्लम आपको कॉपी के ऊपर लिखी हुई मिली, किताब के ऊपर लिखी हुई मिली, आपके क्वेश्चन पेपर पर लिखी हुई मिली, अब आप उसके बारे में बैठकर सोच रहे हो इसको सॉल्व कैसे करें।
जैसे मैथमेटिक्स में होता था ना, सर ने एक क्वेश्चन दिया आपको, फाइंड वैल्यू ऑफ एक्स, आप सोच रहे हो कि सॉल्व कैसे करें, कैसे निकालें एक्स की वैल्यू। वैसे ही यहां पर सोचो कैसे निकालें सॉल्यूशन। और मजे की बात, मैथमेटिक्स में सॉल्यूशन सिर्फ एक था, केस स्टडी में सॉल्यूशन एक नहीं अनेक होते हैं। डिपेंड करता है कितना डीपली, कितना गहराई में आप सोच सकते हो। जितना बेहतर, जितना जल्दी आप सोच सकते हो, उतना बेहतर आप डिसीजन ले सकते हो कंपनी के लिए, उतना बेहतर आप एग्जाम में इसका आंसर लिख सकते हो। तो आज का टाइम लगभग हो चला है, तो उम्मीद करता हूं आपको ये वाली वीडियो, ये वाला लेक्चर भी काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मुझे बताएं, मेरी टीम को पता पड़ेगा, हमें मालूम पड़ेगा कैसा लग रहा है, क्या इसे और डीप करना चाहिए, और वो theory के स्टडी के क्वेश्चन को लिखने का तरीका आपको अच्छे से समझ में आ गया। और इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के संग भी शेयर करें ताकि उनको भी समझ में आए कि केस स्टडी के क्वेश्चन कितने ईजी होते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे अपनी अगली video के अंदर। Thank you.